सुनो सुनो आया आया नाटक आया अपना नुपकर नाटक आया स्वागत है आप सबका उस भारत माता के देश में जहां हर फॉलिटीशन सोचता तो है पर करता कुछ नहीं स्वागत है आप सबका उस भारत माता के देश में जहां हर परिवार में कम से खम एक इनसान ऐसा होता है जो औरत को बोलता है अपने सप्रों के साथ कॉंप्रमाइस करने को कॉंप्रमाइस क्यों करें हम कॉंप्रमाइस हम नारी है नारी जो आज भी है समाज की नज़रों में बेबस और खारी एक दिन आएगा जब हम अपने पैरों पर खड़ा होकर दिखाएंगे उस दिन इस समाज को अपनी सोच बदना सिखाएंगे अरी जब इस समाज को भी तुमारी नहीं आपड़ी तो कुम सब इसको बदने पर क्यों हो आई ऐसा ही होता आया है, ऐसा ही होता रहेगा महिलाओं के बारे में समाज की सोच कर ले नहीं दो देगी लेकिन ऐसा दुरूरी नहीं है, इस देश में ऐसा ही चलता रहे इन सब समस्या को बदना भी जा सकता है तो आईए देखते हैं, ऐसे ही एक समाज की जलक आप सब के सामने मा, मुझे पैसे चाहिए मा, मुझे भी पैसे चाहिए पैसे, तुझे क्यों चाहिए पैसे तैड़ी, मुझे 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 भी मुबाइल चाहिए मुबाइल, तुझे क्यों चाहिए मुबाइल मा, मुझे बाइक लेनी है बाइक, तुझे क्यों चाहिए बाइक डैडी मुझे पढ़ने के लिए अपराओ जाना है पढ़ाई तुझे क्यों करनी है पढ़ाई अरे बेटा अपराओ जाकर करेगी क्या चालेस लाग का खर्चा आएगा फर तो वहां से आएगी तेरा रुष्टा तै हो जाएगा फिर तेरी शादी के लिए मुझे लहेत की देना पड़ेगा फिर तुझे करके ससुराट चली जाएगी अरे बेटा जो तेरी माद शादी में आएगे रुकती है तो तुझे शादी कर ले अर अपने बाब की दुआई ले दीजा बाबल की दुआएं ले दीजा जा तुज़ को सुबी संसार मिले हमारे समाज में हर ओरत को अपने फैसले लेने का फूरा हफ है मगर फिर भी जारातर ओरते हाउस भाइप हैं अपनी मरजी से नहीं आप दूसरों के दुबाब ने आतर आप जेसे लोगों के द्बाब ने आतर क्योंकि घर के खुद कहते हैं कि बेटा थोड़ा कॉंप्रमाइज कर लो कॉंप्रमाइज? क्यों करें हम कॉंप्रमाइज? हम नारी है नारी, जो आज भी है समाज की नजरों में बेबस और वारी एक दिन आएगा, जब हम अगरे पैलों कर खड़ा होकर दिखाएंगे उस दिन इस समाज को अपनी सोच बदलना सिखाएंगे अरे मन्हूस, तुझे मेरे ही घर पैदा होना था आज तो तुझे चुपकारा पाँ करी रहूँगा अरे बच्ची खड़े में गिर गई, अजी सुनते हो बच्ची खड़े में गिर गई मैं हूँ नितिका और आप देख रहे हैं आज तक दियूँज चलिए बात करते हैं उस बिदा से और जानते हैं कि वो कैसा मैसूस करने है हम बहुत खुष्ट है, हमार बिटिया टीप पी आई, हम टीप पी आए, हमारा पुरा गाव टीप के आया, हम बहुत खुष्ट है क्या आप उन्हें बता सकते हैं कि ये घटना कैसे घटी हमार बिटिया खेल रही थी और खेलते खेलते गड़े में गिर गई जूट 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 नाही नाही हम जूट नाही बोर रही देश में इतने सारे गट्टे है सरकार को हर एक गट्टे का इसाफ देना पुड़ेगा और इसी के साफ इसाफ इसाफ में बच्ची के भुविश्य के लिए लाख रुपे देने का एलाम किया ये तो बहुत अच्छी खबर है आपके इस बाले में क्या बजार है हम बहुत खुशत है हम सरकार का सुक्रियादा करना चाहते हैं क्या आपने सोचा है कि इन पैसों से आप क्या करेंगे हम इन पैसों का अपनी खेती बाड़ी में लगाएं अठारा साल बाद पापा पापा मेरी कॉलेज में एक मीशिन कर वाद हो कॉलेज? क्या करेगी कॉलेज आकर? अब तो तेरी शादी की उमर हो गई है नहीं पापा मुझे शादी नहीं करनी मुझे पढ़ना है क्या करेंगी पढ़ाई करके, घर पे रहेंकर घर काम का सी इतने बड़े बड़े सपने देके थे, सोचा था, कॉलेज आकर पढ़ लिखकर अपने माँ बाप का नाम रोशन करूँगी पर, पर मेरा ये लड़की होना ही गुना है बेटा, अब रोने से खुच्छी होगा, तेरे बापर तेरे लिखकर कर दिया है अब ये केमडी कॉलेज मेरी किसमत में कहा, मुझे तो शादी ही करनी हो लड़के वाले बेटा, वो है लड़का माँ, मुझे शादी नहीं करनी, मुझे पढ़ना है पेटा, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती, जा के अपने पीदा से बात पहुए पापा, मुझे ये शादी नहीं करनी, मुझे पढ़ना है क्यो? क्यो नहीं कर सकती? पापा, मुझे केवल तीर वशता समय दीजिए तीन्स वर्षपार जैसा आफ़ा होगे मैं वैसा ही करूँगी तीन साल अरे इसे भी तो मुखा देखी देखो आज करकी रड़किये लड़कों से काम थोड़ी ना है चल देखता हो तू भी क्या कर लेती है एक जिंदगी मेरी सोफाई शाम तीन साल बार मा, मा कहा हूँ मा मा, मा मैं आगई मा, मैं आईएस ओफिसर बन गई हूँ अब खुश तो होना मा हाँ बेटा, मैं क्यों खुश नहीं होगी तु रूपेक मिले, मैं अभी तेरे बापा को बिलाती हूँ अजी सुथते हो अरे क्यों चिला रही हो ऐसा क्या हो गया हमारी बेटी आ गई पापा मैं आ गई और जो बोला था वो कर्की दिखाया है मैंने ये तीन साल अपने बरबाद नहीं पूने दिये है देखा कहा थाना मैंने आपको लड़किया लड़कों से कम नहीं होती हाँ अब तो मैं भी मानता हूँ शाबाज मेरी बेटी करभर मैंदान पते करभर मैंदान पते ये कबस कुशी समस्याय थी जो हमने आपके सामने रखी हमारे देश में तो औरत को जीने का भी हक ने अरे, जूमर इंपार्वर्मेंट का मतलब यह नहीं, कि ओरतों को साहस दिया जाए अरे, नहीं यार, ओरतें इतनी विकमजोर नहीं होती ओरतें इंपार्वर्मेंट का असली मतलब होता है टो गेट इकल स्टेट इन सुसाइटी अगर इस समाज की सोच नहीं बदली तो इस देश का कुछ नहीं होगा और तो गो कभी उनका अधिकाल नहीं मिलेगा जरा सोची और उनका साहथ देजिए क्योंकि अगर आज आपने इनका साहथ नहीं दिया तो जो होता आया है, वही होता रहेगा अगर एक लड़के को पढ़ा होगे तो सिर्फ एक ही व्यक्ति पढ़ेगा अगर एक लड़की को पढ़ा होगे तो पुरा समाज पढ़ेगा हमारे देश में लड़कियों की पढ़ाई की बजाए उनकी शादी पर ज्यादा खर्चा किया जाता है तो हमें लड़कियों का साहत बढाना चाहिए और उन्हें पढ़ने की शिक्षा देनी चाहिए तो आएगे, बोले मेरे साथ भारत माता की जैए!